Integration में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो Integration जो है basically that is advance version of differentiation. Differentiation जिसमें हम लोगों का आईटीएफ वाला कॉन्सेप्ट भी कहीं कहीं पे आएगा, एंड साथ ही साथ ये जो इसका जो बेसिक्स है वो है ट्रिगो क्लास इलेवेंथ। अब क्लास इलेवेंथ में ट्रिग्नोमेट्री आपने कितने प्यार से और कितने शिद्दत से पढ़ी है ये आपको भी पता होगा, हमें भी पता है। क्लास इलेवेंथ में ट्रिग्नोमेट्री में बच्चे की हालत खराब होती है, तो वहां पे वो कोशिश तो करता है ट्रिग्नोमेट्री पढ़ने की, पर बहुत सारे कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट ऊपर से चले जाते हैं। मेजर रीजन कि ट्रिग्नोमेट्री क्लास इलेवेंथ में समझ में नहीं आती है इस फॉर्मूलाज। सबसे ज्यादा दिक्कत क्यों होती है? क्योंकि फॉर्मूले याद नहीं होते हैं। Same is the case with integration. तो Integration में भी यही सेम केस है, आपको फॉर्मूले याद जब तक नहीं होंगे आप Integration में कुछ भी नहीं कर पाओगे। Integration ISC बोर्ड के हिसाब से जो क्वेश्चंस आते हैं वो एवरेज एंड बिलो एवरेज वाले क्वेश्चंस आते हैं, टफ वाले, हार्ड वाले, डिफिकल्ट वाले क्वेश्चंस नहीं आते हैं और इस बार नहीं आएगा। हाँ, कभी-कभी आ जाते हैं, ऐसा नहीं है कि कभी नहीं आए हैं, कभी-कभी आ जाते हैं, लेकिन एक ही क्वेश्चन आता है अगर हार्ड वाला आता है तो, वरना हार्ड नहीं आते, एवरेज या बिलो एवरेज आते हैं। लेकिन एवरेज और बिलो एवरेज वाले क्वेश्चंस को करने के लिए भाई फॉर्मूला जरूर याद होना चाहिए। अगर फॉर्मूला नहीं याद है तो आप Integration नहीं कर सकते। पहली बेसिक चीज जो मैं आपसे चाहता हूं वो ये है कि क्लास इलेवन ट्रिग्नोमेट्री के सारे फॉर्मूले याद कर लीजिए Integration में अगर कुछ करना है तो। अगर Integration में कुछ नहीं करना है तो भाई कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। इस जो ये आने वाले कुछ वीडियोस हैं, आने वाले कुछ क्लासेस हैं, इनको आप मिस कर दीजिए। आराम से चौड़े से बैठिए, हीटर चलाइए, हाथ तापिए और बोर्ड के आने का इंतजार कीजिए, या ये मनाइए भगवान से कि बोर्ड कैंसिल ही हो जाए, जो होने नहीं वाला है। ठीक है। सो ट्रिग्नोमेट्री क्लास इलेवन के फॉर्मूले याद करने हैं। पहली और आखिरी बार बता रहा हूं, इसके बाद रिपीट नहीं करूंगा, क्योंकि अगर ये फॉर्मूले याद नहीं करोगे तो भाई कुछ भी याद नहीं होने वाला, कुछ भी समझ में नहीं आएगा। Integration में आप कुछ भी कर डालो, आप क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे अगर आपको फॉर्मूले याद नहीं होंगे। टोटली फॉर्मूला बेस्ड है, क्लास इलेवेंथ वाले ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूला करने हैं। ठीक है, फॉर्मूला की शीट दे दीजिए। ठीक है, फॉर्मूले की शीट मैं आपको शेयर कर दूंगा, व्हाट्सएप भी कर दूंगा, आप अगर चाहो तो उसको प्रिंट आउट निकाल के अपनी दीवार पे आगे सामने टांग सकते हो। ठीक है, सो वो मैं आपको करके दे दूंगा। फॉर्मूले क्लास इलेवेंथ के आपको शीट बना के शेयर कर दूंगा, आप उसको प्रिंट आउट निकाल के अपने कमरे में लगा सकते हो, उसको देख सकते हो, उसको याद करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो इतनी सी यहाँ पे प्री रिक्विजिट है जो मैं आपसे चाहता हूं। ठीक है, नूर हसन कह रहे हैं प्रोबेबिलिटी वाले क्वेश्चंस जो हैं वो मैंने एक रिकॉर्डेड वीडियो डाल दिया है। कंटेंट में जाएंगे आप अपने स्टोर पे, अपने कोर्स पे कंटेंट में जाएंगे, वहां पे रिकॉर्डेड वीडियो डाल दिया है, उसमें सारे क्वेश्चंस के सोल्यूशन दे दिए हैं, कैसे कैसे करने हैं वो वहां पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, पीडीएफ मैं आपको भेज दूंगा। चलिए, ओके, सो Integration सबसे पहले समझते हैं कि Integration है क्या और Integration किस चिड़िया का नाम है और Integration का इंट्रोडक्शन मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ। सो Integration में बेसिकली क्या करते हैं, जैसे डिफरेंशिएशन में हम लोग क्या करते थे, डिफरेंशिएशन में हमको कोई कर्व दिया होता था तो उस कर्व के किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे पास होने वाली टेंजेंट का स्लोप निकालते थे डिफरेंशिएशन में। ये मैंने आपको बताया था डिफरेंशिएशन में। Now when we talk about integration, integration में हम लोग क्या करते हैं, Integration में हम लोग बेसिकली इंटीग्रेट का मतलब होता है जोड़ना, ठीक है, साथ साथ जोड़ना। तो Integration में हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली Integration में हम छोटे छोटे चीजों को, छोटे छोटे स्लाइसेस को, छोटे छोटे एरियाज को, छोटे छोटे पार्ट्स को ऐड ऑन करते हैं, जोड़ते हैं, ताकि हमको एक बड़ा फिगर मिले या एक बड़ा एरिया मिले या एक बड़ा ऑब्जेक्ट मिले जिसके हिसाब से भी हम उसको इंटीग्रेट कर रहे हैं। सो Integration में बेसिकली हम लोग करते हैं समेशन, ऐड करते हैं हम लोग छोटी छोटी चीजों को ऐड करके बड़ी चीज बनाते हैं, वो होता है Integration. डिफरेंशिएशन में बड़ी बड़ी चीजों को तोड़ते हैं तो वो जो छोटे छोटे पार्ट्स निकलते हैं उनको कहते हैं differentiation. So basically integration and differentiation एक दूसरे के अपोजिट हैं, ठीक है। Integration is inverse of differentiation, differentiation का उल्टा होता है। जैसे मैं आपको बताता हूं, छोटा सा प्यारा सा बेसिक फॉर्मूला डिफरेंशिएशन का, जो फॉर्मूला था basic formula, same formula integration के फॉर्म में भी आता है। तो जो बेसिक फॉर्मूला है यहाँ पे Integration का, वो फॉर्मूला है ये वाला, integration of, integration of x to the power n dx. So x to the power n dx का अगर हम लोग Integration करें, सो जो ये बेसिक फॉर्मूला है x to the power n dx का, ये हो जाता है x की power n plus one divided by n plus one, और आखिरी में लगाते हैं हम लोग plus c, where c is some arbitrary constant. तो ये इसका सबसे बेसिक फॉर्मूला है। जैसे हम लोगों ने डिफरेंशिएशन में बेसिक फॉर्मूला पढ़ा था, x की पावर n का जब बेसिक फॉर्मूला हम लोग डिफरेंशिएशन में पढ़ते थे तो n x की पावर n माइनस वन, ये वाला बेसिक पहला फॉर्मूला पढ़ा था। सिमिलरली Integration का भी ये पहला और बेसिक फॉर्मूला है, x to the power n dx का Integration करेंगे तो Integration में क्या होता है, जो पावर होती है उसमें प्लस वन हो जाता है, एक ऐड हो जाता है, डिवाइडेड बाय ये जो पावर है n प्लस वन उससे डिवाइड कर देते हैं। यहाँ पे एक सब्ट्रैक्ट होता था, यहाँ पे ऐड हो रहा है, ये एक दूसरे के अपोजिट है। इस तरीके से समझेंगे तो जल्दी आसानी से समझ जाएँगे। नाउ Integration जो है वो डिफरेंशिएशन का अपोजिट है, ये कैसे प्रूफ कर सकते हैं? तो देखो फर्स्ट तीन चार क्लासेस जो होंगी वो थोड़ी स्लो होंगी, उसके बाद अपन स्पीड पकड़ लेंगे। ये तीन चार क्लासेस इनिशियल वाली थोड़ी स्लो इसलिए होंगी क्योंकि यहाँ पे हम लोग बेसिक्स पे काम कर रहे होंगे। बेसिक्स पे हम लोग जल्दी जल्दी नहीं बढ़ेंगे, बेसिक्स पे बिल्कुल आराम आराम से करेंगे ताकि सबको समझ में आए। और अगर एक बार बेसिक समझ में आ गया तो पूरा Integration लगा ले जाओगे, लेकिन अगर बेसिक ही कमजोर रह गया, ये बेसिक वाली क्लासेस आपने अगर मिस कर दी तो भाई Integration समझ में आने वाला नहीं है। बाद में रोना नहीं, बाद में मत कहना कि सर दोबारा पढ़ा दीजिए, दोबारा पढ़ाने का टाइम नहीं मिलेगा, ये मैं पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ, ठीक है। दोबारा पढ़ाने का टाइम नहीं मिलेगा, जो पढ़ा रहा हूं उसको अच्छे से पढ़ लो और बिल्कुल बेसिक्स को गंभीरता से पढ़ो, बिल्कुल सीरियस होकर पढ़ो, ठीक है। चलो now x to the power n dx का Integration होता है इस तरीके से। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे हमने डिफरेंशिएशन किया, लेट्स से डिफरेंशिएशन किया हमने एक्स स्क्वायर का। सो एक्स स्क्वायर का जब हम लोग डिफरेंशिएशन करते थे, मुझे कॉफी दे दो थोड़ी सी ब्लैक वाली कॉफी पियोगे? एक्स स्क्वायर का अगर Integration डिफरेंशिएशन करोगे तो डिफरेंशिएशन क्या आ जाएगा, डिफरेंशिएशन आ जाएगा टू एक्स। तो हुआ क्या, जो पावर थी वो आगे आ गई और x to the power two minus one हो गया, that is equals to one. तो ये क्या हो गया, ये हो गया डिफरेंशिएशन। अच्छा भाई, अगर Integration की हम लोग बात करें, मतलब हमने बोला कि Integration जो है वो डिफरेंशिएशन का अपोजिट है, मतलब अगर हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं एक्स स्क्वायर को तो हमको टू एक्स मिल रहा है। सिमिलरली अगर हम टू एक्स को इंटीग्रेट मिले, इंटीग्रेट करें तो वापस एक्स स्क्वायर मिलना चाहिए, तभी तो हम लोग बोलेंगे कि वो एक दूसरे के अपोजिट हैं या इनवर्स हैं। तो देखो अगर हम टू एक्स का Integration करें, ठीक है, टू एक्स का Integration करें तो Integration में वही वाला रूल लगता है जो डिफरेंशिएशन में लगता था। डिफरेंशिएशन में क्या होता था, जैसे अगर हम लोग करते थे d by d x of two x, two x का अगर डिफरेंशिएट करते थे तो हम लोग क्या करते थे, जो कांस्टेंट होता था उसको रोक लेते थे और जो वेरिएबल होता था उसको ठोक देते थे, मतलब डिफरेंशिएट कर लेते थे। सो यहाँ पे हम लोग बेसिकली लिखते थे टू को रोकते थे, d by d x of x, इस तरीके से करते थे। Same is the case in integration, integration में भी सेम टू सेम केस होता है। अगर कांस्टेंट है किसी वेरिएबल के सामने तो हम क्या करेंगे, उस कांस्टेंट को रोकेंगे और बचे हुए वेरिएबल को इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेट एक्स, और ये जो डीएक्स है, ये डीएक्स का मतलब बेसिकली यहाँ पे होता है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, मतलब हम लोग एक्स को इंटीग्रेट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स। अब ये डीएक्स और क्या है ये कहानी आगे मैं अभी आपको बताता हूं, धीरे धीरे पता चलेगा, ठीक है। सो बेसिक को बता रहा हूं, Integration ऑफ टू एक्स अगर करेंगे तो टू कांस्टेंट है उसको रोका, Integration ऑफ एक्स। अब Integration ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, Integration ऑफ एक्स का अगर हम लोग ये बेसिक वाला फॉर्मूला देखें तो हमको यही फॉर्मूला अप्लाई करना है। सो यहाँ पे एक्स की पावर कितनी है, अगर कुछ नहीं लिखा है सो दैट मींस वन है। अच्छा भाई, सो एक्स की पावर वन का अगर हम लोग Integration करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की power one plus one divided by one plus one, और आखिरी में लगा देंगे एक कांस्टेंट सी। ये आपको हर जगह लगा देना है जब हम लोग इनडेफिनेट इंटीग्रल की बात कर रहे हैं।
इस टॉपिक के बाद आएगा डेफिनेट इंटीग्रल। डेफिनेट इंटीग्रल में ये सी गायब हो जाएगा, क्यों हो जाएगा ये मैं तब बताऊंगा। इनडेफिनेट में हर जगह आपको प्लस सी आखिरी में जरूर लगाना है। अच्छा, अब इसको हमने जब इंटीग्रेट किया तो ये क्या हो गया, ये हो गया टू एक्स की power one plus one that is two divided by one plus one two, so two से टू कट गया, ये किसके बराबर आ गया, ये आ गया एक्स स्क्वायर के बराबर। सो एक्स स्क्वायर का जब हमने डिफरेंशिएशन किया तो डिफरेंशिएशन करके मिला टू एक्स, और टू एक्स का जब हमने Integration किया तो Integration करके वापस हमको मिल गया एक्स स्क्वायर। तो यहां से हमने ये प्रूव कर लिया कि डिफरेंशिएशन और Integration एक दूसरे के इनवर्स होते हैं। मैंने आपको बोला कि Integration डिफरेंशिएशन का इनवर्स है, मैंने आपको करके दिखाया। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन किया टू एक्स आया, टू एक्स को इंटीग्रेट किया वापस एक्स स्क्वायर आया। Let us take another example, एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं। दूसरे एग्जांपल में हम लोग लेते हैं let's say x square plus one का डिफरेंशिएशन। सो अगर एक्स स्क्वायर प्लस वन का डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन वन का डिफरेंशिएशन। सो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा टू एक्स और वन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा जीरो, ठीक है। सो, अगर यहां से हम टू एक्स प्लस जीरो का Integration करें तो Integration करने पे वापस हमको एक्स स्क्वायर प्लस वन मिलना चाहिए, राइट। अगर हम ये कह रहे हैं कि Integration डिफरेंशिएशन का इनवर्स है, मतलब हम जिस चीज को डिफरेंशिएट कर रहे हैं उसी को अगर इंटीग्रेट करें तो हमको वापस वही फंक्शन मिल जाना चाहिए। नाउ इन दिस केस जब हम लोग टू एक्स प्लस जीरो का Integration करेंगे तो जीरो का Integration कुछ नहीं होता, जीरो मतलब कुछ नहीं, कुछ नहीं का Integration कुछ नहीं, ठीक है, जीरो ही होता है। सो टू एक्स का अगर हम लोग Integration करेंगे सो टू एक्स का Integration करने पे हमको क्या मिल रहा है, टू एक्स का Integration करने पे हमको मिल रहा है एक्स स्क्वायर। लेकिन जब हम एक्स स्क्वायर प्लस वन का डिफरेंशिएशन कर रहे थे तो हमको ये मिल रहा था टू एक्स। अब टू एक्स का जब हम लोग Integration कर रहे हैं तो हमको वापस ये मिलना चाहिए था, एक्स स्क्वायर प्लस वन आना चाहिए था, पर यहां पे क्या हुआ, हमको सिर्फ एक्स स्क्वायर मिला, ये जो प्लस वन था ये यहां पे गायब हो गया है, क्योंकि कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है। यहां पे हमने कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन किया, ये कांस्टेंट यहां से गायब हो गया, और जब हमने आंसर का जो डिफरेंशिएशन करने के बाद आंसर आया था उसका Integration किया तो हमारा ये प्लस वन गायब हो गया। इसलिए हम लोग हर बार क्या करते हैं, जब भी हम लोग Integration करते हैं आखिरी में एक प्लस सी जरूर लगा लेते हैं। ये क्यों लगाते हैं? ये इसलिए लगाते हैं कि कहीं गलती से डिफरेंशिएशन करते समय अगर कोई कांस्टेंट गायब हो गया है, क्योंकि कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है, सो डिफरेंशिएशन करते समय जो कांस्टेंट यहां पे लॉस हुआ है उस लॉस की भरपाई करने के लिए हम Integration में लास्ट में प्लस सी लगा देते हैं। ये प्लस सी आपको बता रहा है कि ये जो सी है ये वन के बराबर। अब ये सी कुछ भी हो सकता है, मैं आपको बताता हूं, अलग-अलग एग्जांपल्स देता हूं।
जैसे हम लोग डिफ्रेंसिएशन करते हैं d by d x of x square plus two, तो ये आ जाएगा टू एक्स के बराबर। हम डिफ्रेंसिएशन करते हैं एक्स स्क्वायर प्लस हंड्रेड, तब भी ये क्या आएगा, टू एक्स के बराबर आएगा। अगर आप इन सबको इंटीग्रेट करो तो आपको हमेशा एक्स स्क्वायर मिलेगा। ये वाला जो पार्ट है, कौन सा वाला पार्ट, ये वाला पार्ट प्लस वन वाला, प्लस टू वाला, प्लस हंड्रेड वाला, ये वाला पार्ट आपको Integration में लॉस हो जाएगा, ये नहीं मिलेगा। सो, ये जो लॉस हुआ है, ये जो कांस्टेंट है, ये बस ये सब क्या है बेसिकली, ये सब बेसिकली कांस्टेंट ही तो है, वन टू हंड्रेड ये सब कांस्टेंट है। तो इन कांस्टेंट की भरपाई करने के लिए हम लास्ट में प्लस सी लगा देते हैं। इस सी की वैल्यू वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, हंड्रेड भी हो सकती है, थाउजेंड भी हो सकती है, क्रोर्स भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, हमको उससे मतलब नहीं है। बस ये जो प्लस सी है ये दिखा रहा है एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट जो हो सकता है डिफ्रेंसिएशन करते समय लॉस हो गया हो। सो ये मैंने अभी आपको बेसिक बताया Integration किस तरीके से डिफ्रेंसिएशन से रिलेटेड है। अभी मैं आपको इसके बाद बताता हूं ये प्लस सी कहाँ लगाना है, लास्ट में लगाना है, कौन से स्टेप में लगाना है, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं, ये मैं अभी आपको बताता हूं। सब समझो सबसे पहले। सो, सबसे पहले समझिए Integration ऑफ डीएक्स। देखो ये जो डीएक्स लिखा है ना, ये डीएक्स का मतलब क्या है? सो, अगर आपके सामने लिखा है integration of dy, integration of dt, integration of dx, so basically इसका मतलब है we are integrating with respect to y, we are integrating with respect to t, we are integrating with respect to x. अब ये विद रिस्पेक्ट टू का मतलब क्या है, ये हम लोग बात करेंगे डेफिनेट Integration में, अभी बात नहीं करेंगे। लेकिन विद रिस्पेक्ट टू का मतलब बेसिकली ये है कि ये जो हम लोग Integration कर रहे हैं वो y के टर्म्स में कर रहे हैं। तो अगर हम लोग dy का Integration करेंगे तो हमको आउटपुट मिलेगा y। अगर हम dt का Integration करेंगे तो हमको आउटपुट मिलेगा t। अगर हम dx के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे तो हमको आउटपुट मिलेगा x के टर्म्स में। सो बेसिकली ये dy, dt, dx, dz कुछ भी मिले, मतलब उसका बेसिकली ये है कि वो उसी के टर्म्स में आंसर आना चाहिए। अगर ये y है dy तो y के टर्म्स में आंसर आना चाहिए, अगर dt है तो t के टर्म्स में आंसर आना चाहिए, अगर dx है तो x के टर्म्स में आंसर आना चाहिए। Now the basic and the foremost formula that we are studying over here is integration of dx. अब integration of dx का बेसिकली मतलब है integration ऑफ, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वन dx। अगर कोई नंबर नहीं लिखा हुआ है तो उसका मतलब ही होता है कि वहां पे वन है। सो वन का जो Integration होता है वो होता है x के बराबर। So integration of one dx is equals to x plus c. ये किसके बराबर होता है? X plus सी के बराबर होता है। अब ये कैसे याद करें तो देखिए डिफ्रेंसिएशन में अगर हम लोग x का डिफ्रेंसिएशन करते थे, तो जब x का डिफ्रेंसिएशन करते थे तो हमको क्या मिलता था, x का डिफ्रेंसिएशन करने पे वन मिलता था। सिमिलरली उल्टा अगर वन का Integration करेंगे तो वन का Integration क्या मिलेगा, वन का Integration मिलेगा x। और जब जहां पे भी जिस स्टेप में आप इंटीग्रेट करोगे उसी स्टेप में आप ये प्लस सी ऐड कर दोगे। आप स्टेप टू में इंटीग्रेट कर रहे हो तो स्टेप टू में प्लस सी लगाओगे, आप लास्ट स्टेप में इंटीग्रेट कर रहे हो तो लास्ट स्टेप में प्लस सी लगाओगे। जैसे ही इंटीग्रेट करोगे, जैसे ही फॉर्मूला यूज करोगे, आप उसके आगे प्लस सी जरूर लगा दोगे। अब आ जाते हैं सेकंड फॉर्मूले पे। सेकंड फॉर्मूला क्या है हमारा? सो सेकंड फॉर्मूला है जो बेसिक वाला फॉर्मूला मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, x to the power n का Integration अगर हम लोग करेंगे तो ये आ जाएगा x की power n plus one divided by n plus one plus c। ये सबसे बेसिक, सबसे चिंटू, सबसे आसान फॉर्मूला है। जैसा बेसिक फॉर्मूला डिफरेंशिएशन में था, ये पहला Integration का बेसिक फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले को जो जो मैं लिखता जा रहा हूं वो आप भी साथ साथ लिखते जाओ, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है, वरना मैं आपको शीट दे दिया होता और मैंने मैं कह देता कि भाई शीट में सारे फॉर्मूले हैं याद कर लेना। नहीं, मैं आपको एक एक फॉर्मूला एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि याद करना इजी हो जाए आपके लिए, आप आराम से याद कर पाओ। वरना शीट दे देंगे तो, तो कर, करना ही पड़ेगा और कर भी नहीं पाओगे, पता नहीं आधों को समझ में आएगा आधों को नहीं आएगा। ठीक है, गार्गी दास क्या कह रहे हो, रिपीट कर दे, n plus one by n plus one. हाँ ये वाला मैं अभी आपको बता रहा हूँ, ये फॉर्मूला भी एक्सप्लेन कर रहे हैं, डोंट वरी, इसको और एक्सप्लेन कर रहे हैं। एक एग्जाम्पल से बताता हूं आपको। जैसे हमको इंटीग्रेट करना है एक्स क्यूब को, ठीक है, अगर हमको इंटीग्रेट करना है एक्स क्यूब को तो कैसे इंटीग्रेट करेंगे? सो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो x है उसको एज इट इज लिख दिया, जो भी पावर है उस पावर में वन ऐड कर देंगे। सो पावर में हो जाएगा three plus one divided by जितनी पावर है उसी से डिवाइड कर देंगे और आखिरी में c लगा देंगे। ठीक, ये वो वाला c नहीं है जो आधे लोगों को समझ में आ रहा होगा, ये दूसरा c है, ये कांस्टेंट वाला c है, ये वो वाला c नहीं जो तुम लोग समझ रहे हो। ठीक है, सो x की पावर थ्री प्लस वन करेंगे तो ये हो जाएगा four upon four plus c। ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। तो बेसिक फॉर्मूले हैं, फॉर्मूले बता रहा हूं, अभी जब क्वेश्चंस पे आएंगे ना तो आपको समझ में आना लगेगा कि ये कैसे कैसे हो रहा है, क्या क्या हो रहा है। ठीक है, अब जैसे मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, अब आप एक क्वेश्चन कीजिए, चलो करो क्वेश्चन अपने आप। हम्म, हाँ क्वेश्चन करो, मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, आप लोग अपने आप सॉल्व कीजिएगा फिर आंसर बताइएगा क्या आ रहा है। Integration of under root x d x, integration of x cube upon three dx, integration of Three x to the power four d x. चलो अब मैं आपको इन तीन एग्जाम्पल से ये वाला फॉर्मूला एक्सप्लेन करता हूं कि किस तरीके से ये वाला फॉर्मूला अप्लाई किया जाएगा। चलिए भाई देखिए, so under root x d x इसका Integration करेंगे तो कैसे इसका Integration करेंगे। Now under root x d x can be written as x to the power one by two d x, इसका Integration इसको ऐसे लिख सकते हैं भाई। अंडर रूट एक्स का मतलब होता है एक्स की पावर वन बाई टू, तो हमने इसको एक्स की पावर वन बाई टू के फॉर्म में लिख दिया। अब जो हमारा फॉर्मूला था वो फॉर्मूला क्या था, हमारा फॉर्मूला था x to the power n d x का that is equal to x to the power n plus one upon n plus one. मतलब जो भी पावर होती है उसमें एक ऐड कर देते हैं और उसी से उसको डिवाइड कर देते हैं, उसको डिनोमिनेटर में लिख देते हैं। तो यहाँ पे पावर है वन बाई टू, सो हम लोग क्या करेंगे, वन बाई टू को वन से ऐड करेंगे divided by one by two plus one plus c, ये आ गया हमारा आंसर। अब इसको आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना चाहें तो कर सकते हैं भाई, one by two plus one को अगर ऐड करोगे तो ये आ जाएगा three by two divided by three by two plus c. इसको और थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं as two by three x to the power three by two plus c. So ये आ जाएगा इसका फाइनल आंसर। सेकेंड वाला देखिए, सेकेंड वाला, now let's come to the second part. Second part में क्या कह रहा है, सेकेंड पार्ट में कह रहा है integration of x cube upon three d x. Now I have already told you कि कभी भी वेरिएबल के साथ कांस्टेंट आता था तो जैसे डिफरेंशिएशन में उसको बाहर करके फिर डिफरेंशिएट करते थे, same to same will be doing it over here also. So one by three constant है, इस कांस्टेंट को बाहर निकालिए, integration of x cube d x. So one by three को बाहर निकाला, एक्स क्यूब का Integration करेंगे, सो Integration का वही वाला फॉर्मूला लगाएंगे जो भी हमने यहाँ पे पढ़ा है, x to the power n plus one upon n plus one. So ये हो जाएगा x to the power three plus one upon three plus one plus c. इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करें, so this will be equal to x to the power four upon twelve plus c. अब बहुत सारे बच्चों के मन में यह भी सवाल आ सकता है कि सर आपने वन बाई थ्री को यहां तो मल्टीप्लाई किया लेकिन वन बाई थ्री को सी में मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया। तो समझो बेटा, सी एक कांस्टेंट है, कांस्टेंट में आप कुछ भी ऐड करो, कुछ भी सब्ट्रैक्ट करो, कुछ भी मल्टीप्लाई करो, कुछ भी डिवाइड करो, जो सी है वो सी का सी ही रहेगा। समझ रहे हो ना? जो सी लोग होते हैं उनके साथ आप कुछ भी कर दो वो जिंदगी भर सी के सी ही रहते हैं, वो चेंज नहीं हो पाते। सेम टू सेम ये वाला सी भी वैसे ही है, आप इसमें कुछ भी ऐड कुछ भी सब्ट्रैक्ट करो वो हमेशा कांस्टेंट का कांस्टेंट ही बना रहेगा। समझ गए?
लमाओ हो गया, लमाओ, समझ गए, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। बस तुम लोग ऐसे ही समझ में आता है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही समझ में आता है, बाकी तुम लोग कुछ नहीं समझ में आता। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, इसमें इतनी मजा आ जाती है, पैसा वसूल हो जाता है ना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। इसके बाद आ गया three x to the power four d x का Integration. तो अगर इसका Integration करेंगे तो कैसे Integration करेंगे? सो इसका Integration करने के लिए थ्री को रोका, integration of x to the power four d x, ठीक है, सेम टू सेम। सो ये हो जाएगा three x to the power four का Integration करेंगे, सो ये आ जाएगा x to the power five upon five plus c. So this is equals to three upon five x to the power five plus c. बताओ भाई समझ में आ गया कि नहीं आया? अब मैंने आपको तीन चार एग्जाम्पल्स दे दिए, अब आपको ये पहला बेसिक फॉर्मूला समझ में आ जाना चाहिए। इसके बाद आता है थर्ड फॉर्मूला। अब ये थर्ड फॉर्मूला आप अपने आप ही बता सकते हो अगर आपने डिफरेंशिएशन पढ़ा है टर्म वन में और पैसे देके पास नहीं हुए हो। वैसे अभी पास हुए हो कि नहीं हुए हो तो रिजल्ट बताएगा। सो ये फॉर्मूला किसका फॉर्मूला होता है? सो ऐसी कौन सी चीज है, ऐसी कौन सी चीज है, ऐसी कौन सी चीज है जिसका डिफरेंशिएशन करने पे हमको वन अपॉन एक्स मिलता था? बताइए ऐसा कौन सा फंक्शन है जिसको डिफरेंशिएट करने पे हमको वन अपॉन एक्स मिलता था? तो वो जो फंक्शन था वो फंक्शन था log x, logarithmic function. So जब हम लोग लॉग एक्स को डिफरेंशिएट करते थे तो हमको वन अपॉन एक्स मिलता था, ये हमने डिफरेंशिएशन में पढ़ा था। अब अगर डिफरेंशिएशन आता है तो ये फॉर्मूला हो गया चिंटू फॉर्मूला। तो जब हम वन अपॉन एक्स का Integration करेंगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा? ये आ जाएगा लॉग एक्स प्लस सी के बराबर। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? यस, हर्षित गुप्ता कह रहे हैं नॉट डिफाइंड आना चाहिए। नॉट डिफाइंड नहीं आता बेटा, लॉग एक्स प्लस सी आता है। अब ये कैसे आता है इसका पूरा डेरिवेशन है, वो डेरिवेशन आप चेकआउट कर सकते हो, आपकी बुक में जरूर दिया होगा, जो भी बुक आप यूज कर रहे होगे वहां पे आप इसका डेरिवेशन देख सकते हो, गूगल कर सकते हो, डेरिवेशन मिल जाएगा, इन्फिनिटी नहीं आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लॉग मॉड एक्स होगा। अच्छा कुछ लोग कह रहे हैं लॉग मॉड एक्स होगा। बेटा यहाँ पे मॉड एक्स का मतलब बेसिकली ये होता है कि x can take any positive value, x negative value नहीं ले सकता। तो x जो होता है लॉग में वो जाहिर सी बात है वो पॉजिटिव ही होता है, वो नेगेटिव नहीं होता। सो, वहां पे आप उसको लॉग मॉड एक्स भी लिख सकते हो, आप इसको नॉर्मली लॉग एक्स भी लिख सकते हो। यहाँ पे x जो होगा वो पॉजिटिव होगा, कभी भी नेगेटिव नहीं होगा।
आप लॉगरिदम्स ऑलरेडी पढ़ चुके हो क्लास नाइन्थ में, टेंथ में, तो आपको पता है कि ये जो एक्स होता है ये नेगेटिव नहीं होता, पॉजिटिव होता है। तो इसलिए चाहे मॉड लगाओ चाहे ना लगाओ, बात वही है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे सिर्फ पॉजिटिव की बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, Integration ऑफ ई की पावर एक्स डी एक्स, तो फिर से बचपन में आ जाते हैं, d by d x of e की पावर एक्स। ई की पावर एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता था? सो ई की पावर एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता था ई की पावर एक्स। सो ऐसा फंक्शन जिसका डिफ्रेंसिएशन करने पे हमको ई की पावर एक्स मिलती है, तो हम ई की पावर एक्स का Integration करेंगे तो हमको वापस क्या मिल जाएगा, ई की पावर एक्स प्लस सी। तो ये सबसे मुश्किल फॉर्मूला यही है, डिफ्रेंसिएशन का भी और Integration का भी। ये बदतमीज फंक्शन है जिसको आप चाहे डिफ्रेंशिएट कर दो चाहे इंटीग्रेट कर दो, ये जैसा बदतमीज था ये वैसा ही बदतमीज आउटपुट भी देता है, ये अपने आप को चेंज नहीं करता, ठीक है। दुनिया जाए डैश में, ये अपने आप को चेंज नहीं करेगा। रिपीट लॉग मॉड एक्स, बेटा लॉग मॉड एक्स का मतलब होता है जो हमारा फॉर्मूला बुक में दिया है वो दिया है वन अपॉन एक्स का Integration करेंगे तो लॉग मॉड एक्स दिया है बुक में। इस मॉड एक्स को लगाओ चाहे ना लगाओ बात एक ही है। मॉड एक्स का बेसिकली मतलब होता है, यहाँ पे मॉड का मतलब है कि इसके अंदर जो वैल्यू है वो पॉजिटिव ही है, नेगेटिव वैल्यू नहीं। X can, x is only positive not negative, तो एक्स पॉजिटिव होगा नेगेटिव नहीं होगा, तो वही वाली बात है। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं, Integration ऑफ ए की पावर एक्स डी एक्स। तो Integration ऑफ ए की पावर एक्स डी एक्स का होता है, अब ये याद कर लेना, ए की पावर एक्स डी एक्स का Integration होता है ए की power x upon log a plus c, ये होता है इसका Integration, ए की power x upon log a plus c. जैसे मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, Integration ऑफ टू की power x, so integration of two की पावर एक्स जब हम लोग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू की power x upon log two plus c. तो ये सिंपल सा प्यारा सा नन्ना मुन्ना सा फॉर्मूला है, बस इस फॉर्मूले को आपको याद करना है। तो आता है Integration ऑफ साइन एक्स। अब देखिए Integration ऑफ साइन एक्स का मतलब है ऐसा कौन सा फंक्शन है जिसको डिफ्रेंशिएट करने पे हमको साइन एक्स मिल जाए। ऐसा कौन सा फंक्शन है जिसको डिफ्रेंशिएट करने पे हमको साइन एक्स मिल जाए, बताइए। बहुत बढ़िया, ऐसा कौन सा फंक्शन है जिसको डिफ्रेंशिएट करने पे साइन एक्स मिल जाए? तो हमको याद है डिफ्रेंसिएशन में हमने पढ़ा था कि कॉस एक्स को जब हम लोग डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमको साइन एक्स मिलता है, लेकिन विद अ नेगेटिव साइन। जब हम लोग डिफ्रेंशिएट करते थे तो हमारे पास माइनस भी आ जाता था। सो कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स होता था। सिमिलरली अगर हम साइन एक्स का सिर्फ Integration कर रहे हैं तो साइन एक्स का Integration क्या आएगा? साइन एक्स का Integration आएगा माइनस का cos x plus c. So यहाँ पे साइन का Integration में नेगेटिव साइन आता है, वहाँ कॉस के डिफरेंशिएशन में नेगेटिव साइन आता था। सो ये नेगेटिव साइन का कांड यहाँ पे हुआ पूरा, और कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन साइन एक्स के बराबर आता है, तो साइन एक्स का Integration कॉस एक्स के बराबर आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ फॉर्मूले पे आते हैं। अब ये सेवेंथ फॉर्मूला बताओ, कॉस एक्स का Integration क्या होगा? तो वही दिमाग लगाओ, ऐसा फंक्शन जिसका डिफरेंशिएशन करने पे हमको कॉस एक्स मिलता था, तो कॉस एक्स का Integration वही आंसर होगा। सो हम किसको डिफरेंशिएट करते थे तो कॉस एक्स मिलता था। तो हमको भाई याद है कि जब हम साइन एक्स को डिफरेंशिएट करते थे तो हमको कॉस एक्स मिलता था। सो कॉस एक्स का Integration क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा sine x plus c. So आपको Integration के ये बेसिक फॉर्मूले याद नहीं करने अगर आपको डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले ऑलरेडी पता है तो। अगर ऑलरेडी पता नहीं है तो भाई ये आपको शुरू से पढ़ना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन के भी फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे और Integration के भी याद करने पड़ेंगे, तो मजा आ जाएगा आपको, क्योंकि पहले पढ़ाई नहीं की तो अब एक साथ पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, ये सब असली जिंदगी में काम भी आता है। हाँ बेटा बिल्कुल आता है, ये आता है Integration डिफरेंशिएशन कैलकुलस आता है। कंपनीज के जो बड़े बड़े ग्राफ्स बनते हैं, प्रोजेक्टेड रेवेन्यू बनता है, टाटा के शेयर्स तीन साल बाद कितने के हो जाएँगे, अंबानी कितने अमीर हो जाएँगे, किसी कंट्री की जीडीपी कितनी बढ़ जाएगी, कितनी कम हो जाएगी, ये सारी चीजें जो कैलकुलेट करते हैं तो यही सारे मैथमेटिकल टूल्स लगते हैं। इवन ये वाले मैथमेटिकल टूल्स आपके artificial intelligence and machine learning में भी लगते हैं जब हम लोग Computer साइंस प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग करते हैं, तो ये सारी चीजें वहाँ पे भी अप्लाई होती है, न्यूरल नेटवर्क्स में होती है, बहुत सारी चीजें हैं, सब ये अप्लाई होता है, बेसिक से ही होता है मशीन लर्निंग और एआई का भी। ठीक है, हाँ क्रिप्टो करेंसी में चले जाओ और वो सारी चीजें में भी ये सब लगता है, ये सारी चीजें आनी चाहिए, इसीलिए ये बेसिक से पढ़ाए जा रहे हैं ताकि बड़े होके कुछ तो कर लो, नालायक ना बन जाओ। ठीक है, ऐसे ना करो कि मतलब किसी के, चलो चलो रहने दो। Integration of sec square x, अब समझिए, ऐसा कोई फंक्शन, ऐसा कोई फंक्शन जिसका डिफरेंशिएशन करने पे हमको सेक्स स्क्वायर एक्स डीएक्स मिल जाए, वो फंक्शन कौन सा फंक्शन होता था भाई बताइए? बिल्कुल सही आंसर है, पहले ही बता दिया, tan x। So sec square x का अगर Integration करेंगे तो ये आ जाएगा tan x प्लस सी के बराबर। सो सेक्स स्क्वायर एक्स का integration is tan x plus c. I hope यहाँ तक आपने सारे फॉर्मूले लिख लिए हैं और आप सिर्फ मजे नहीं ले रहे हैं, आप फॉर्मूले भी लिख रहे हैं और क्वेश्चंस भी कर रहे हैं। ठीक है, साथ साथ लिखते जा रहे हैं। ठीक, कोसेक स्क्वायर एक्स का Integration किसके बराबर आएगा बताओ? अब ये आप अपने आप खुद बता सकते हो अगर आपको डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला आता है तो। मैंने Integration का फॉर्मूला याद नहीं कराया, मैं डिफरेंशिएशन से कैसे रिलेटेड है बस ये बता रहा हूँ।
आदित्य साहू सही कह रहे हैं, minus cot x, correct, minus cot x plus c, क्योंकि जब हम लोग कॉट एक्स का डिफ्रेंसिएशन करते थे तो माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स आता था। सो कोसेक स्क्वायर एक्स का Integration करेंगे so minus cot x plus c आएगा, बिल्कुल सही। सेक एक्स टैन एक्स, बताइए सेक एक्स टैन एक्स का Integration किसके बराबर आएगा? सो, किस चीज का डिफ्रेंसिएशन करने पे, किस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करने पे हमको सेक एक्स टैन एक्स मिलता था? सो, हमको सेक एक्स टैन एक्स किसको डिफ्रेंशिएट करके मिलता था? सेक एक्स को, वेरी गुड। सो इसका Integration का फॉर्मूला आ जाएगा सेक एक्स प्लस सी। अब देखो ये बेसिक चीजें हैं, ये मैं शीट के फॉर्म में दे के एक घंटे की क्लास और आगे कर सकता था, मतलब और कुछ क्वेश्चंस करा देता डायरेक्ट, पर ये बेसिक है। अगर ये बेसिक समझ में आ गया ना तो Integration में इंटरेस्ट आने लगेगा, और एक बार इंटरेस्ट जाग गया तो कोई माई का लाल ऐसा नहीं है जो तुमको Integration से हटा दे, सारे क्वेश्चन खुद ही लगा लोगे, फिर हमारी मेहनत कम हो जाएगी, तुम्हारी मेहनत अपने आप करने लगोगे। Similarly cosec x cot x का अगर Integration करें यहाँ पे तो ये किसके बराबर आ जाएगा? कोसेक एक्स कॉट एक्स का Integration बताइए, minus cosec x plus c. Integration of dx upon one plus x square. So ऐसा कौन सा फंक्शन था जिसका डिफ्रेंसिएशन करने पे आपको one upon one plus x square मिलता था? बताइए, one upon one plus x square Newton और लेबनीज ने दिए थे, बिल्कुल सही बात है। So tan inverse x, integration of one upon one plus x square is equals to tan inverse x, क्योंकि tan इनवर्स एक्स का जब हम लोग डिफ्रेंसिएशन करते हैं so this is equals to one upon one plus x square, ये आता है। अभी आएँगे अपन क्वेश्चंस पे, ठीक है। अब आएगा, अब होगा शुरू क्वेश्चन। चलिए पहले क्वेश्चन का आंसर बताइए, फिर मैं बताता हूँ पहले क्वेश्चन का आंसर। चलो मैं ही बता देता हूँ, आप लोग भी ट्राई कीजिए साथ साथ, मैं भी करता रहता हूँ। हाँ, सारे फॉर्मूले में प्लस सी लास्ट में लिखोगे ही लिखोगे, कॉमन सेंस, ठीक है। Integration of one upon x to the power seven by two. Now हमने इसका कोई फॉर्मूला नहीं पढ़ा, तो हम क्या करेंगे, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। So this can be written as x to the power minus seven by two d x. हम क्या लिख सकते हैं, एक्सपोनेंट वाली प्रॉपर्टी यूज करके इसको माइनस सेवन बाई टू लिख सकते हैं। अच्छा भाई, अब इसको इंटीग्रेट करना आसान है, x to the power n का फॉर्मूला आ गया है, तो ये हो जाएगा x to the power minus seven by two plus one divided by minus seven by two plus one plus c. So इसको आप जब, अ, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा x to the power, uh, minus five by two divided by minus two by five plus c. तो ये आ जाएगा इसका फाइनल आंसर। देखो यही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप लोग करके देखो यही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यही आ रहा है, yes. Minus two by five x to the power minus five by two plus c. कैसे कैसे किया तो मैंने आपको स्टेप्स भी दिखा दिए, आ गया सबको, yes. So this is the basic formula for integration जो हम लोगों ने अभी तीन चार क्वेश्चंस किए, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, one minus two sine square x by two का integration. अच्छा, इसको करने से पहले एक चीज और, एक चीज और जो अभी यहाँ पे रह गई वो क्या है मैं समझा देता हूं आपको। हम्म, हाँ यहाँ पे समझाता हूं। जैसे हम लोग डिफ्रेंसिएशन करते थे, जब, जब हमारे फंक्शंस बड़े-बड़े होते थे, let's say a x square plus b x plus c, जब हमारा फंक्शन इस तरीके का फंक्शन होता था, ये नहीं दिख रहा होगा सॉरी, जब हमारा फंक्शन इस तरीके का फंक्शन होता था तब हम लोग डिफ्रेंसिएशन कैसे करते थे? सो हम लोग क्या करते थे, इन फंक्शंस को बीच में अगर प्लस माइनस कुछ भी लगा है तो हम लोग क्या करते थे, हम लोग लिखते थे d by d x of a x square plus minus जो भी लगा है, फिर d by d x of b x plus minus d by d x of c, ठीक है। सो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जैसे हम लोग डिफ्रेंसिएशन में लगाते थे, same to same distributive property हमारे integration में भी लगती है। जैसे अगर a x square plus minus b x plus minus c का अगर हम लोग integration करेंगे, सो हम लोग क्या करेंगे, ये जो integration है, ये जो integration है वो हम हर टर्म को अलग-अलग करके इंटीग्रेट कर सकते हैं। So this will be a x square d x plus minus integration of b x d x plus minus integration of c d x. तो हमने क्या किया, ये सारे फंक्शंस को अलग-अलग पकड़ के इंटीग्रेट कर दिया जैसे हम लोग डिफरेंशिएशन में करते थे, ठीक है। तोड़ देंगे, हाँ बिल्कुल तोड़ देंगे, बिल्कुल बदन तोड़ एक्सरसाइजेज होती है, वैसे ये भी है फंक्शन तोड़ फॉर्मूले, तोड़ देंगे बिल्कुल। अब ये वाला क्वेश्चन जो है, सेकंड वाला क्वेश्चन, ये आप ट्राई करो, फिर मैं बताता हूं ये क्वेश्चन कैसे होगा। थोड़ी सी अकल लगानी पड़ेगी। अब देखो, अरे यार थोड़ी सी अकल आपको लगानी पड़ेगी, कैसे होगा ये क्वेश्चन एक बार ट्राई करो फिर मैं बताता हूं। सो बेसिकली अगर आपको integration थोड़ा सा टफ क्यों है डिफरेंशिएशन से, integration थोड़ा सा टफ इसलिए है डिफरेंशिएशन से क्योंकि डिफरेंशिएशन में हम लोग क्या करते थे, उसको जुगाड़ लगा के इधर उधर करके प्रोडक्ट रूल, क्वोशेंट रूल लगा के डिफरेंशिएट कर देते थे, लेकिन integration में हमको उसको स्टैंडर्ड फॉर्मूले में ही कन्वर्ट करना है, तभी इंटीग्रेट कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे। स्टैंडर्ड फॉर्मूला मतलब जो फॉर्मूले अभी तक हमने पढ़े वही वाले फॉर्मूले जो मैंने आपको अभी फॉर्मूले इतने समझाए, उन फॉर्मूलों के टर्म्स में अगर कन्वर्ट करोगे तभी कर पाओगे, वरना नहीं कर पाओगे।
अच्छा, अब इन फॉर्मूलों के लिए आपको बेसिक फॉर्मूले भी आने चाहिए integration sorry trigonometry class eleventh के, ठीक है। सो अगर ट्रिग्नोमेट्री क्लास इलेवेंथ के फॉर्मूले आते हैं तभी कर पाओगे, वरना फिर लग जाएंगे। अब मैंने आपको फॉर्मूले बताए थे क्लास इलेवेंथ वाले, जो बच्चे मेरे साथ TERM-2 से कनेक्टेड हैं या जो बच्चे यूट्यूब लाइव पे भी आए थे, मैंने उनको कुछ फॉर्मूले समझाए थे और बोला था बेटा ये फॉर्मूले जरूर याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। One of the formulas from this is ये वाला cos 2x का जो ये फॉर्मूला है, ये बेहद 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 इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इसके तीन टाइप्स होते हैं, ये तीन फॉर्मूले बनते हैं एक ही फॉर्मूले cos 2x से। तो ये वाले फॉर्मूले आपको जरूर याद होने चाहिए, तभी आप यहाँ पे निकाल पाओगे कोई भी पार्ट, ठीक है। सो इस फॉर्मूले में अगर यहाँ पे देखिए, ये वाला जो फॉर्मूला है one minus two sine square x, और यहाँ पे देखिए one minus two sine square x by two. So समझिए क्या हो रहा है यहाँ पे, cos 2x का जो फॉर्मूला है वो होता है one minus two sine square x. So that means cos के आगे अगर डबल एंगल है तो साइन के पास जाके वो एंगल हाफ हो जाता है, 2x का हाफ होता है x। सिमिलरली यहां पे जो फॉर्मूला है, यहां पे ऑलरेडी x बाई टू है, तो अगर यहां पे x बाई टू है तो क्या होगा cos के टर्म्स में, ये डबल हो जाएगा। So this can be written as integration of cos x dx। बताइए ये चीज क्लियर है कि नहीं क्लियर है? इस पूरे one minus two sine square x by two की जगह हम लोग लिख सकते हैं cos x। बताओ ये चीज क्लियर है कि नहीं क्लियर है? यस, नहीं क्लियर है, नहीं क्लियर है। फिर से देखो भाई, cos 2x का फॉर्मूला क्या होता है, देखो समझो, cos 2x का फॉर्मूला होता है one minus two sine square x। तो समझिए यहाँ पे, यहाँ पे अगर x है, यहाँ पे जो भी एंगल है cos में उसी का डबल हो गया है। यहाँ पे cos 2x है तो फॉर्मूला बना one minus two sine square x। ये जो 2x था इसका हाफ हो गया, देखो यहां से यहां मूव कर रहे हैं तो ऐसे समझो 2x का हाफ हो गया, ठीक है। और अगर इधर से इधर समझे तो x का डबल था cos के साथ 2x। सिमिलरली अब ये वाला फॉर्मूला और ये वाला फॉर्मूला देखो तो ये दोनों फॉर्मूले सेम ही तो है, one minus two sine square x by two. बस फर्क क्या है, यहाँ पे x बाई टू है, यहाँ पे x था। अब क्योंकि यहाँ पे x था तो cos का फॉर्मूला क्या बन रहा था, cos 2x, मतलब डबल ऑफ दिस एंगल। यहाँ पे फॉर्मूला क्या है, x बाई टू, तो x बाई टू का अगर आप डबल करोगे सो x बाई टू का डबल क्या आएगा, x ही तो आएगा। सो यहाँ पे क्या बन गया, cos x dx। और cos x का अगर आप integration करोगे तो ये आ जाएगा sine x plus c. तो ये जो भयानक सा लग रहा था Integration, ये खोदा पहाड़ निकली चुईया, ये चुईया निकली जिसको हमने इंटीग्रेट किया और साइन एक्स प्लस सी के बराबर आ गया। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो ये कुछ और फॉर्मूले हैं, ये फॉर्मूले नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। मैंने आपको Integration की शीट ऑलरेडी सेंड की हुई है, सो उस शीट के हिसाब से, उस शीट के हिसाब से आपको यहां तक ट्राई करने हैं। अब यहां तक देख लो कौन से क्वेश्चन तक हैं, ये वाले क्वेश्चन तक ट्राई करना है। सो आज के लिए क्लास यहीं तक रखते हैं भाई। Integration बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जितने क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं अगर आप रेगुलरली करते रहोगे तो बल्ले बल्ले है, नहीं रेगुलरली करोगे तो दिक्कत वाली बात है। फिर मिलते हैं दूसरी क्लास में, नेक्स्ट क्लास में परसों। Bye bye, take care, God bless you all, जय हिंद, अपना अपना ख्याल रखो।